तो प्रफिजिकल अरेंजमेंट ऑफ दा कंप्यूटर सिस्टम और नोड विच इच कनेक्टेट टू इच अदर वाया कम्मिनिकेशन मीडियम इसकोल्ड टॉपोलोजी इसका मतलब क्या हुआ किसी भी जगह में हमारा जो कंप्यूटर सिस्टम है वो किस फॉर्म में कनेक्टे है किसी कम्मिनिकेशन मीडियम के फुरू उसी को बोलते हैं टॉपलोजी तो यह जो कनेक्शन का है ने यह अलग अलग प्रम हो सकता अगर सरकल के फो में कनेक्टे अलग टॉपलोजी होगा तो इसी वजह से टॉपलोजी को आगयन kalo अलक पार्ट में डिवाइट किया गिया सब्सक्राइब है यहां पे देखो पहला होता है बस्ट ओ si रिंग टोपोलोजी स्टार में संझ अर्ग आपर 시क्व दूट गमेतों यह पीर में देखो एक लंबा इस ट्रेंट केबल यह एक लेक्स चानल के तरह यहां पर एक्ट कर रहा और इसी लंबे केबल से सभी डिवाइसे सकनेक्टेश एंड ओल डिवाइसे सर कनेक्टेश तो दिस केबल इसी केबल से सारे डिवाइसे सकनेक्ट है तो अगर इस फोम में आपको कहीं भी कंप्यूटर सिस्टम फिजिकली बताता हूं अभी यहां पर फॉर्स्ट एड्वांटेश देखो बस्ट ओपोलोजी का इजी टू एड रिमूब नोट इने नेटवर्क आपना नेटवर्क में किसी भी नोट को असानी से एड कर सकते हो या फिर रिमूव कर सकते हो नोट का मतलब एक कंप्यूटर यहां पर एड्वांटेश हुआ ध्यान से समझना ऐसे ही नहीं बोल रहा हूं सेकंड पॉइंट क्या है रिक्वाइड ओनली केबल आपको बस लंबा सा इस्ट्रेट केबल चाहिए बस्ट ओपोलोजी बनानी के लिए और कुछ नहीं कंप्यूटर सिस्टम को जोड़ दो बन गया थर जाहएं इंट ब्रोडकास्ट दा मेसी देड़ाइज डिभाई करनेक्टेट लकेबल इस केबल से जितने भीडिवाइस क्विष पॉन जाओज कोस्ट करते हैं माल लिज् förम लगूजें अगर यह को जनड करना है स्टार्ट किया तो इस केबल में जितने भी कंप्यूटर सि क्योंकि इसका structure बहुत ही simple है last advantage क्या है in case of any computer failure there will be no effect on other devices अगर माल लिजे हमारा कोई computer fail हो गया माल लिजे यह हमारा system खराब हो गया तो यह दोनों तो चलता रहेगा इन दोनों में कोई फर्क ने पड़ेगा क्योंकि यह तो हमारा वायर है यह communication media तो यह हो गया एड्वांटेज जो बस्ट अपोलोजी अभी इसका disadvantage में समझो तभी आप clear कर पाऊगे इफ केबल इस फेल देन दा इंटार network will be failed मालो यह जो केबल है न अगर यह केबल ही खराब हो जाता है तो आपका सारा जो network बना था न वो network अपने आप खताम हो जाएगा क्योंकि यहीं केबल ही तो सभी को connect कर रहा आपस में सेकेंड डिसद्वांटेज क्या हुआ दा मेसेज़ेस और ब्रोड़कास्ट सो वि कन नोट सेंड प्राइवेट मेसेज़ेस मैंने आपको अगर डिसद्वांटेज में इसको ब्रोड़कास्ट करता मतलब यह अगर मेसेज़्ेंड किया सभी के पास पहुंच जाएगा तो इसका डिसद्वांटेज यह हुआ कि आप प्राइवेट मेसेज नहीं भेज सकते अगर आप यहां से इसको भेजना चाहते है न तो आप इ मेसेज को एक जगह से दूसरे जगह जाने में क्यों क्योंकि एक लंबा सा वायर है अगर मालेजी यह मेसेज भेज रहा तो इसकी पास मेसेज पहुंचने में बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है ठीक है और डिसद्वांटेज क्या है दा लेंट ओफ केवल लिमिटेड इ रफर गर लेंगे सैना है कि आप कमर जी आप जहां तक पैला दो आप चाहो तो बनाना चाहो बस्ट ऌप उपलोजी नहीं कर सकते हैं इसका लेंद काफी ज्यादा लिमिटेड है सोट डिस्टेंस के लिए यह बस्टोप उपलोजी बना सकते हो लास्ट डिसड्वांटेश क साइब उसी टाइम पर यह डिटा अगर सेंड करना स्टाट कर देगा और यह भी तक यह तो दोनों को एरर मिल जाएगा डेटा सेंड नहीं होगा मत्तब एक ही साइट से एक टाइम डे टास्ट अब ही चलो आपको अगला टॉप ओलोजी के बारे में बताता हूं यह हमारा सेक तो एक रिंग बना हुआ सरकल के आप में और सारे डिवाइस जिसकर नुटेड हैं और यही हमारा कम्मिनिकेशन मीडिया में इस टोपोलोजी का ठीक है इन इस टोपोलोजी इच नौड is strongly connected with its adjacent node इस topology में क्या होता ना जितने भी node यानि जितने भी computer है सभी अपने बगल वाले node से एकदम connected strongly connected जैसे इसकी बात करें अगर तो यह इसे और इससे connected strongly connected इसकी बात कर रहते हैं इन दोनों से connected है तो यह हो गया रिंग topology का figure आप exam में ना same figure same definition निखना एक नंबर भी नहीं कटेगा वीडियो पसंद आता हो तो लाइक करते चलिए अभी मालो आप रिंग टोपोलोजी यूज करते हो सरकल के फॉर्म में अपने डिवाइस को करेंट करते हो जैसा इस फिगर में देख लो तो आपको क्या फाइदा होगा यह देखो एडवांटेज सबसे पहले एक स्ट्रॉंग नेटवर्ट बनाता है क्यों कि सारे जैसे यह सिस्टम अपने अर्डेशन नोड से स्ट्रॉंग ली कनेक्टेड इसलिए सेकेंड क्या होता है इच एन एव्री नौड कैन जेर डेटा विद अनदर नोड कनेक्टेड थूर रिंग टॉपोलोज इसमें जित्ने भी नोड है झालो अगर यह डेटा और करना चाहता थो इन तीनों को상 कर चकता है और इसमें डेटा आप क्लोग वाइת कर सकते एंटि क्लॉग वाइज भी सेड़ कर सकते हैं ब्रॉड़ कास्ट इसमें भी होता है ठीक है डिस्टेंस काफी कम है तो डेटा स्पीड ट्रांसफर का बहुत ज्यादा होता है इसमें लास्ट वाला एडवांटेज क्या है दा डेटा सेंड थू रिंग टॉपलोजी विल ब्रोड़कास्ट इसमें डेटा ब्रोड़कास्ट हो जाएगा मालों यह डेटा कुछ भेज रहा विमग्च बिसक्ते करक्व करता सेंट एंवर क्या है बनाशला सब्सक्रास्ट और पॉट्पलोजी क्या है तो इसमें फिशुक्रिद आहें है काफ मुटन को यह carrots करना पंधा पाड़ेगा तो इसमें गरतplyं करना काफे करना तो लेकिन इसमें यह गर गाकिवान साथ उन अगर मालो हम कोई data send करना चाहरे हैं यहां से send करना चाहरे मेरा मूटो इसको देना तो जूट मूट का इसके पास भी data पहुंच जाएगा और इसके पास भी पहुंच जाएगा तो यह दोनों सोचेंगे भी कि भाई मेरे को क्यों भेज दिया इसने आपको एक्जामपल बतात प्रेंट के लिए काम का जिसको भेजना चाहते थे तो आप परसनल इसमें नहीं भेज सकते हैं यह इसका बहुत बड़ा disadvantage है थार्ड इसका disadvantage क्या है single point of failure that means if a node goes down entire network goes down अगर मालो एक point में भी कुछ फेल हो गया न मालो यह खराब हो गया तो आपका यह network खतम हो गया single point में भी failure हुआ आपका network खतम हो गया क्यों मालो यह data बेजना start कर रहा clockwise यह खराब हो गया ते लों को तो मिलेगा ही नहीं network खतम और क्या यहां पर अगला point it is very difficult to recover the ring topology if any particular machine is not working properly मालो कोई particular machine अच्छा से काम नहीं कर रहा मालो यहीं खराब हो गया तो यह पता करना काफी मुश्किल होगा कि यह खराब है क्यों मालो यह data इधर से भेज रहा तो इसको भी मिला और यह सोचे गना कि इसको भी मिल गया यह तो खराब है इसको तो पता ही नहीं है तो यह बहुत मुश्किल है पता करना अगला point क्या है we cannot send private messages इसमें हम private message नहीं भेज सकते मतब individual person को नहीं भेज सकते अभी चलो आपको next topology के यहां पर देखो सारे devices ना एक central network device hub से connected है तो मेरा definition और मेरा figure कर देख कि मुझे यह नहीं लगता कि आपको समझाने की ज़रत है क्योंकि मैं कुछ इस तरह से notes लेके आया हूं कि आपको पढ़ते ही समझ में आ जाएगा लेकिन फिर भी मेरा का में बता ना वो तो मैं बताऊंगा अगला point क्या है and the sharing of data is only possible through hub मालो यह computer system इसको कुछ भेजना चाहता है तो सीर्व और सिर्व इसी hub के थुरू ही data का sharing हो सकता है sending receiving किसी other medium से नहीं हो सकता यह direct इसको इधर से नहीं भेज सकता इधर से ही भेजना होगा अभी इसे यूज करने का फाइदा क्या है वो जान लो पहला फाइदा है इट ब्रोड कास्ट दा मेसेज मैंने आपको बता आता है जब मैंने हब network device आपको पढ़ा आता कि हभी क्या करता है message को broadcast करता है मालो यह कोई data send करना start किया इन तीनों के पास पहुन जाएगा जल्दी से जितने भी device connect होंगे आप से सभी के पास message जाएगा second advantage क्या है it is less expensive due to less cable यह काफी ज्यादा सस्ता होता है क्योंकि इसमें केबल काफी कम होता यह देखो एक केबल इसके लिए है एक इसके लिए चोटा-चोटा केबल लगा दो तो खर्चा कहां आ रहा नहीं आ रहा अभी third advantage क्या है easy to connect new nodes without affecting rest of the network इसमें नए कंप्यूटर यानि नए नोड को एड करना काफी ज्यादा असान है figure में बताता हूं क्यों असान है देखो इस figure को देखो मालो मेरे को एक और computer system यहां पर एड करना है बस यहां से जोड़ दूंगा एड हो जाएगा इस साइड में एड करना है इधर से जोड़ दूंगा एड हो गया तो काफी असान है तो इसे यह advantage है अभी last advantage क्या है if one node failed then it would be not failure of entire network अगर एक machine fail हो जाता है तो पूरा network fail नहीं होगा figure में चलते हैं कि यहां पर देखो विमान लोग माल लो कि आलगे ओल यह क्त intend गव गया तो इसका मतलब यह ने कि यह चाहिए में यह तिनों भी सही है यह कंख और यह जैसा इसके रहने के पहले हुआ लो तो यह गया advantages अभी इसका यूज करने का नुकसान शलो बताता हूं democr Especially disadvantage देखो star topology का in star topology we must require a network device like hub switch router etc देखो इस figure को देखो अगर आपको star के form में topology में network create करना है तो आपको यह device तो चाहिए ही होगा यह network device है हब आप चाहें तो इसके जगह पर router लगा सकते हो switch लगा सकते हो लेकिन बिना इस device के तो आप star topology बना सकते हैं अगर डिवाइस हटा देंगे तो आप बस बना सकते हो रिंग बना सकते हो लेकिन star नहीं बना सकते जो आप चाहते हो second disadvantage क्या हुआ इफ टू नोर्ट्स वांट्स वांट्टु सेर्द डेटा sharing is only possible through hub मालो यह न इसको कुछ देना चाहता है तो बिना इसके नहीं दे सकता है इसके थू ही इसको डेटा मिलेगा डिरेक्ट नहीं दे सकता यहीं इसका disadvantage हो गया अगर इसके थू जाएगा यह लोग दोनों को भी मिल जाएगा यह लोग को चाहिए नहीं फिर भी मिल जाएगा यह disadvantage हो गया third क्या हुआ if hub is failed the entire network will be failed मालो आपका यह device खराब हो गया यह खतम हो गया किसी काम का नहीं रहा तो आपका यह network भी किसी काम का नहीं रह जाएगा यह डबबा बन जाएगा यह अकेले हो जाएगा यह भी अकेले हो जाएगा सब्सक्राइब कर देगा अब चलो अगला topology के बारे में बताता हूं सबसे बढ़ियां और सबसे अच्छा topology होता है मेस topology तो यह क्या होता है इन दिस topology इच एन एवरी computer is directly connected with each other इस figure को देखो इसमें total पांच computer system है तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसके लिए यह चारो है तो इस computer system से आप देखो यह भी direct connect है यह भी direct connect है यह भी डारेक्ट है और यह भी directly connect है तो सारे जब directly connected है तो क्या कर सकते हैं हम सो वीकें डारेक्टली सेंड दाडेटा टूदा destination machine without going to intermediate machine तो इससे क्या होगा कि अगर मालो इस computer system को इसको data भीजना है तो यह direct इसको भीज़ देगा यह इसको direct भीज़ देगा यानि private data इसमें हम भीज सकते हैं और आपको यही recommend करूंगा अगर आप टॉपोलोजी के थुरू system को connect कर रहे हो तो मेंस wireless use करो अभी से use करने का फाइदा नुक्सान कर वो भी बता देता हूं पहला फाइदा है मेंस Ł posit में यूज करें का it is a प्रयाइट मेंसिज हआगर आप किसी प्रैवेट मेंसरे बहुत ही अच्छा क्यों कि सारे डिवाइस एक दूसरे से डारेक्टली कनेक्टेड है सेकेंड एडवांटेज क्या हुआ ओल नोट साथ डारेक्टली एसोसियेटेड विद अनदर नोट सोब लेटं प्रोड한데 कनेक्शन देखो जितने भी कंप्यूटर सि्टम होते है इस फिगर को देख लो मैं नीचे करता हूं कैमरा यह इस पोइंट पिंट पेपी कनेक्ट हैं यही होता इसका जनद्वर्क हो जाता-ता-ता तो सारा चाहे तो भी सकता है यह चाहिए तो इन तीनों का काम होता रहेगा बिने इस के भी इसमें सब अपना अपना देख रहा ठीक है कोई किसी के लिए सगा नहीं है इसमें लास्ट पॉइंट क्या अड्वांटेज मल्टिपल डिवाइसेश कें सेंड और रिसीव डेटा सामेंटेनियसली इसका मतलब क्या हुआ इस फिगर को देखो मालो यह डेटा इसको सें और यह डेटा इसको सेंड कर रहा तो यह एक टाइम में डेटा सेंड भी कर रहा और रिसीव भी कर रहा सामेंटेनिसली दोनों काम हो रहा है एक ही टाइम पर ठीक है अभी इसे यूज करने का नुकसान क्या है इट इस वेरी डिफिकल्ट टू एड सम निव नोड बिकरज इस और एवरी कंप्यूटर डिरेक्टली कनेक्टेड विथ अनदर वन इसमें ना किसी भी एक कंप्यूटर सिस्टम को एड करना काफी मुस्कीर है क्यों मालो अगर आप यहां पे कुछ एड कर रहे कंप्यूटर सिस्टम तो आपको फिर से ऐसा लोजिक लगाना होगा कि सा आपको काफी मुस्कीर दिमाग लगाना पड़ सकता है ठीक है असानी से नहीं होगा बस के जैसा रिंग के जैसा सेकेंड क्या है इप पर्टिकुलर मसीन नोट वर्किंग देन वी कांट सेंड और रिसीव डेटा फ्रों दी फेलियर मसीन मालो यह चल बसा यह फेल हो गया त टोपलोजी अपना अगला थाईप यानी प्ताइब अगर आप बहुत सारे कम्प्योटर्स खों बहुत सारी Division के मद geschक कर stray tap hybrid लोजी को योज करिये combination अन्वannée दिफ्रेंट टो पोडोजी एक से ज्यादा तो पॉलोजी का मिए इसे को अपस में connect कर रहे हो तो वो गया hybrid topology अभी आपका टास्क क्या है इसमें से आप पहचानों कितने topology है यह सबसे पहले straight line आपको दिखता होगा इधर भी connected है इधर भी हो गया हमारा बस टोपोलोजी अभी यह कौंसा Tomlkullo में होगया आप थोड़ा सा डिटो को पॉस्त करके बताओ कि यह हो गया हमारा ring ugapology की रिंग के फूर में सारे डीवाइस और यह कौन सी टोपोलोजी है हमारा हमहारा से connected सारे डिवाइस यह हो गया हमारा star topology तो देखो तीन topology से मिल के बनाएं आप चाहें तो चार से भी मिल के बना सकते हैं पांच से भी मिल के बना सकते हो आपकी मर्जी लेकिन एक से ज्यादा होना चाहिए तो यह हो गया कोमन पॉइंट निका लिए आपको ड्वांटेज डिसद्वांटेज पता चल जाएगा अभी चलो ट्री टॉपोलोजी के बारे में बताता हूं सबसे लास्ट में अपना ट्री टॉपोलोजी है छट्था टाइप है टॉपोलोजी का देखो गाइस मुझे पता है आपको अंचेस ओफ ट्री फिगर को देखो यहां पर मालो यह एक पेड़ है और यह उसका जड़ है ठीक है यह जड़ हो गया और यह तना हो गया एक डाली इधर एक डाली इधर आगे देखो तो यह ट्री हो गया ना दा कॉम्बिनेशन नों बहुत